सो bankruptcy code जो है ये फुल ऑन स्टेप्स बताता है कि कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी प्रोसेस में किस तरह के जो स्टेप्स हैं उनको इनिशिएट किया जाना है एंड कौन-कौन से स्टेप लिए जाने हैं रिगार्डिंग कि जैसे एक रेजोल्यूशन प्लान जो रहेगा उसको फॉर्म किया जाएगा। यानी कि पहली अप्रोच क्या रहेगी कि हमने रिवाइव करना है, जो कंपनी है उसे क्या करना है, रिवाइव करना है, उसकी रिहैबिलिटेशन करनी है। तो इसके रिगार्डिंग क्या किया जाता है, एक रेजोल्यूशन प्लान जो है उसे पास किया जाता है। एक रेजोल्यूशन प्लान यहां पर पास किया जाता है। लेकिन अगर कोई रेजोल्यूशन प्लान के ऊपर अग्री नहीं होता है, ठीक है, तो बेसिकली क्या रहता है, ये रेजोल्यूशन प्लान जब बनाया जाता है ना, फॉर्म किया जाता है, तो इसको एनसीएलटी के पास यहां पर जमा करवाना पड़ता है। एनसीएलटी क्या है, this is National Company Law Tribunal. तो एनसीएलटी के पास इसका अप्रूवल लेना पड़ता है, ठीक है। तो अगर कोई रेजोल्यूशन प्लान के ऊपर अग्री नहीं हुआ है या फिर एनसीएलटी ने अप्रूव नहीं किया है within 180 days of the admission of the application, यानी कि जब से एप्लीकेशन को एडमिट किया गया है, ठीक है, तो उसके 180 दिन के बाद भी कोई रेजोल्यूशन प्लान भी नहीं यहां पर अग्री हुआ एंड या फिर उसे एनसीएलटी ने अप्रूव नहीं किया है, तो उसके कम उसके केस में, इस केस में जहां पर ये चीज नहीं हुई है, यानी कि रेजोल्यूशन प्लान पास नहीं हुआ है या फिर एनसीएलटी ने अप्रूव नहीं किया within 180 days of the admission of the application, तो उसके केस में कंपनी को यहां पर वाउंड अप कर दिया जाएगा। तो वहां पर कंपनी को क्या कर दिया जाएगा, वाउंड अप कर दिया जाएगा as per the bankruptcy code, यानी कि bankruptcy code की जो भी प्रोविजंस हैं उसके हिसाब से कंपनी को वाउंड अप कर दिया जाएगा। एंड एमएसएमईज के ऊपर, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के ऊपर इन चीजों का सबसे ज्यादा इंपैक्ट पड़ता है। लाइकवाइज अगर कोई इकोनॉमिक स्लो डाउन होता है, कंपनी में कोई चीज सही नहीं चल रही है, ठीक है, लाइकवाइज कोविड सिचुएशन हुई तो उसमें दिक्कत रही, ठीक है, तो एमएसएमईज के ऊपर सबसे ज्यादा इंपैक्ट पड़ता है, ठीक है। एंड फर्दर इस डिसकंटिन्यूटी ऑफ बिजनेस के कारण वो एक पोजीशन में नहीं रहती कि वो इस तरह का कोई प्रोसेस में रिवाइव कर पाएंगी एंड फाइनली वो इमीडिएटली सिक हो जाती हैं। तो यहां पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को डिफरेंट फॉर्म्स के थ्रू फीडबैक यहां पर रिसीव हुई कि जो यहां पर एमएसएमईज हैं वहां पर जो आइडेंटिफिकेशन ऑफ सिकनेस है वो काफी ज्यादा लेट होती है, तो उसके कारण जो माइक्रो स्मॉल एंटरप्राइजेज हैं वहां पर रिवाइवल का कोई चांस बचता ही नहीं है। तो इसके कारण यहां पर सिकनेस की डेफिनेशन को चेंज करना पड़ा। तो यहां पर क्या करना पड़ा, जो सिकनेस की डेफिनेशन थी इसको यहां पर चेंज करना पड़ा, ताकि जो ये डिले फैक्टर था जिसके कारण ये पता नहीं लग पा रहा था टाइम पर कि कंपनी जो है एमएसई जो यूनिट है यहां पर वो सिक यूनिट बन गया, तो यहां पर इस डेफिनेशन को चेंज करना पड़ा। तो इसके regarding Reserve Bank of India ने एक वर्किंग ग्रुप को यहां पर कॉन्स्टिट्यूट किया, एक वर्किंग ग्रुप को कॉन्स्टिट्यूट किया गया under the chairmanship of doctor K C Chakraborty.
जो उस समय पर पंजाब नेशनल बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर थे। तो इस वर्किंग ग्रुप ने सिकनेस की डेफिनेशन में चेंजेस प्रोवाइड किए। तो ये वर्किंग ग्रुप की चेयरमैनशिप कौन कर रहे थे? डॉक्टर केसी चक्रवर्ती, ठीक है, जिन्होंने सिकनेस की डेफिनेशन में चेंजेस को रिकमेंड किया एंड फर्दर एक प्रोसीजर को रिकमेंड किया ताकि जो एमएसएमई सिक यूनिट है उनकी वायबिलिटी को असेस किया जाए, ताकि एमएसएमई जो यूनिट सिक हैं उनकी आइडेंटिफिकेशन जल्दी से की जा सके। तो यहां पर दो चीजें इन्होंने की, एक तो डेफिनेशन दी इन्होंने चेंजेस की एंड फर्दर प्रोसीजर्स बताए regarding the viability of the MSME unit, ताकि एमएसएमई यूनिट की वायबिलिटी को चेक किया जा सके एंड जल्दी से पता लगा सके कि एमएसएमई यूनिट सिक यूनिट है या नहीं है। तो ये जो प्रपोजल था रिगार्डिंग द रिकमेंडेशंस, इसको यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के सामने रखा गया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के सामने रखा गया एंड उन्होंने एक स्टैंडिंग एडवाइजरी कमेटी को यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूट किया, एक कमेटी को यहाँ पर सेटअप किया गया by the ministry of MSME, जिसने एक रिपोर्ट को सबमिट किया एंड फर्दर ये डिसाइड किया गया कि जो एग्जिस्टिंग डेफिनेशन है माइक्रो स्मॉल एंटरप्राइजेज की रिगार्डिंग द वायबिलिटी, उसे चेंज किया जाएगा। सो यूनिट और enterprise is considered to be sick अगर उनका जो बोरोअल अकाउंट है, यानी कि जो एंटरप्राइज है यूनिट का, उसको तब सिक माना जाएगा जब उसका जो बोरोअल अकाउंट है वो एक डाउटफुल एडवांस हो गया है। Borrowal account is a doubtful advance, ठीक है, जैसा कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा डिफाइन किया गया है। यानी कि जो प्रिंसिपल है या फिर जो इंटरेस्ट है किसी भी बोरोड अकाउंट के केस में दैट इज रिमेनिंग ओवरड्यू, वो ओवरड्यू रहता है for a period exceeding 90 days. अगर 90 डेज से ज्यादा वो ओवरड्यू रहता है उसके केस में उसे यूनिट को सिक कंसीडर किया जाएगा। एंड फर्दर जो यूनिट था उसकी जो पीक नेटवर्थ रही है, जो पीक नेटवर्थ रही है पिछले सालों के दौरान, अगर इस नेटवर्थ में पीक नेटवर्थ का 50% या उससे ज्यादा जो पार्ट है ये इरोड हो जाता है। एक एग्जांपल के आपको समझाता हूं। लाइकवाइज एक एंटरप्राइज है एबीसी जिसकी पिछले साल के दौरान जो मैक्सिमम नेटवर्थ थी डेट वाज 5 करोड़, वो 5 करोड़ की थी, ठीक है। एंड अभी के लिए कैश लॉसेस के कारण, ड्यू टू कैश लॉसेस, इसकी जो नेटवर्थ है डेट इरोडेड टू 2 करोड़, यानी कि अब 2 करोड़ रह गई। यानी कि वैसे इसकी नेटवर्थ चेंज होती रही, लेकिन जो पीक वैल्यू थी नेटवर्थ की डेट वाज 5 करोड़, ठीक है। तो अब इसकी जो इरोडेड वैल्यू है, इरोजन हो गया इसकी नेटवर्थ में, एंड इरोजन होने के बाद इसकी जो नेटवर्थ है डेट इज 2 करोड़, जो कि इसके 50% के पार्ट से कम है, यानी कि इरोजन तो जो था वो 50 परसेंट से ज़्यादा हो गया है, उस केस में जो यूनिट है उसे एंटरप्राइज को क्या माना जाएगा, सिक यूनिट माना जाएगा। लेकिन एक चीज यहाँ पर इस केस में ध्यान रखने वाली है कि ऐसा जो एमएसएमई यूनिट है इसे चलते हुए कमर्शियल प्रोडक्शन करते हुए कम से कम दो साल हो गए हों, इसको कमर्शियल प्रोडक्शन करते हुए कम से कम दो साल हो गए हों। तो दो कंडीशन हमने पढ़ी, एक तो अगर कोई भी जो अकाउंट है वो आपका ओवरड्यू हो गया है 90 डेज से ज्यादा, सेकंड इज कि अगर आपकी जो पीक नेट नेटवर्थ थी पिछले सालों के दौरान, अगर उसमें इरोजन जो है वो 50 परसेंट या उससे ज्यादा अमाउंट का हो, जा, हो जाता है जब उसे कमर्शियली प्रोडक्शन करते हुए दो साल से ज्यादा हो गए हैं, तो उसके केस में उसे सिक यूनिट कंसीडर किया जाएगा, ठीक है। एंड ये जो स्टिपुलेशन था दो साल वाला, ये बाद में रिमूव कर दिया गया। ये जो स्टिपुलेशन था दो साल वाला, इसको बाद में रिमूव कर दिया गया। ओके, तो प्रेजेंटली जो यहां पर क्राइटेरिया चलता है टू चेक द वायबिलिटी और सिकनेस ऑफ यूनिट, तो वो यही है, एक तो इरोजन ऑफ अकाउंट है, second is the borrowal account जो है अगर वो ओवरड्यू रहता है 90 डेज से ज्यादा। Next is regarding the causes of sickness, कि सिकनेस के क्या क्या कारण हो सकते हैं। तो इसको मेजरली दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, एक है कि आपके इंटरनल रीजंस हो सकते हैं and second are the external one, कि एक्सटर्नल कोज हो सकता है या फिर इंटरनल कोज हो सकता है। इंटरनल कोजेज कौन सकते हैं, जैसे जो यहाँ पर मैनेजमेंट से रिलेटेड हो सकते हैं, फाइनेंस से रिलेटेड हो सकते हैं, प्रोडक्शन से रिलेटेड हो सकते हैं, एम्प्लॉयज यानी कि जो पर्सोनेल हैं उनसे रिलेटेड हो सकते हैं, मार्केटिंग से रिलेटेड हो सकते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप क्वालिटीज के रिलेटेड हो सकते हैं, या फिर अगर कोई झगड़ा है पार्टनर्स के बीच में या प्रमोटर्स के बीच में, उसके रिगार्डिंग हो सकता है। एंड अगर एक्सटर्नल कॉजेज की बात करते हैं तो उसमें ये भी फाइनेंस के रिलेटेड हो सकते हैं कि बाहर से फाइनेंस ना मिला हो, प्रोडक्शन के रिलेटेड हो सकते हैं, लेबर ना मिली हो, या फिर मिसलेनियस हो सकते हैं जिसमें जो गवर्नमेंट डिसीजंस वगैरह वो शामिल रहते हैं। तो वेरियस रिलीफ्स एंड कंसेशन यहाँ पर दिए जा सकते हैं for the rehabilitation of the sick unit, यानी कि जहां पर तो जो यूनिट है वो आपको लगता है कि वायबल है एंड फिर से ये उभर सकता है, वहां पर आप जैसे पीनल इंटरेस्ट जो लगाया गया उसका रिवर्सल कर सकते हैं, या फिर जो भी डैमेजेस चार्ज किए गए हैं अकाउंटिंग ईयर में, कैपिटल नई इन्फ्यूज की जा सकती है। फर्दर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है टर्म लोन के ऊपर, वर्किंग कैपिटल के ऊपर, उसे रिड्यूस किया जा सकता है। एंड जो इरेगुलरिटी है वर्किंग कैपिटल टर्म लोन में, सॉरी वर्किंग कैपिटल में, इसे कन्वर्ट किया जा सकता है वर्किंग कैपिटल टर्म लोन में। तो इस तरह के यहाँ पर प्रोसेसेस को इनिशिएट कर किया जा सकता है for the rehabilitation and revival of the sick unit, जहां पर आपको वायबिलिटी लगती है यूनिट की।